आज़ो नमस्ते तो एकलिए एट आज का यह वीडियो टाटा नेक्सॉन के इंफो टेंड्मेंट सिस्टम से रिलेटेड है मेरे टाटा नेक्सॉन इंफो टेंड्मेंट सिस्टम में अलाउं कॉन्टेक्ट सिंग फ्रॉम डिवाइस का एरर आया जिसके solution के लिए मैंने YouTube और Internet सर्च किया लेकिन मुझे कोई वीडियो या blog इस solution पर नहीं मिला कुछ चीजे try करने पर finally मुझे solution मिला जो इस वीडियो में cover किया है सबसे पहले जो step मैंने किया वह था इस issue को Google करना और Google search में top links support.google की थी जिसे मैंने step by step follow करने का try किया लेकिन इस site पर दिये गए steps में जो option select करने को कहां गया है वह option ही मुझे mobile पर नहीं मिला आप वीडियो में देख सकते है सो इस steps से मुझे issue का solution नहीं मिला next troubleshooting step जो मैंने किया वह था infotainment system को reset करके देखना मैं आपको बताना तो भूली गया कि यह error कब आया तो हुआ यूं कि मैंने system से दो और mobile कने किये थे और फिर जब मैंने मेरा primary mobile फिर से connect किया था तो यह error display पर देखने को मिला तो अब हम system को reset करके देखते हैं तो हम जाते settings में settings में गये settings में vehicle setup में से settings में जाकर system setup में जाते हैं और यहां करते हैं reset to factory default yes करते हैं और यह अभी reset हो गया है factory reset completed please restart the system to proceed अभी हम system को restart करते हैं उसके लिए हम पूरा गाड़ी को बंद करते हैं हमारे गाड़ी बंद हो गई है अभी हम फिर से start करते हैं कि हमारा issue solve होता है कि नहीं उसके लिए हम को connect करना पड़ेगा हमारे phone को तो हम phone connect करते हैं तो हम अभी pair करते हैं device को pair पर जाते हैं ओके और फिर यहां पर connect to your device और यह देखें यह मेरा हमने अभी देखा कि reset करने के बाद भी यह error नहीं गया तो अभी हम चलते हैं next step पे इसमें कि हम सारे pair device को remove करेंगे जाते है setup में settings में जाते है phone settings में जाते है pair device करते है इसको delete करते है yes okay यह हमने delete किया और अभी हम क्या करते है आप देख सकते हैं अभी हम pair new device करते है पेर new device करने के बाद visibility है यह देखे है हमारी आप यह इस ने ब्लूटूथ ले लिया है अभी हम इसको पेर का लाव करना है अलाव करना है अलाव करना है that's it तो अभी आपको जो है इसमें हम देखते हैं कि fetching call locks यहां पर call locks आपके fetch हो रहे है और यहां पर आपको phone book भी download हो रही है तो which is this is how you need to solve the issue अगर contacting का issue आता है तो so it will take some time यह देखिए आशा करता हूँ यह information आपके लिए useful होगी अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो please like share और मेरे चैनल को subscribe कीजिए धन्यवाद जय हिंद